आमादमी पार्टी के 390 केंट विधान सभा प्रतियाशी द्वारा मोनिया मवस्या पर 80 घाट से राजगार तक सफाई अभ्यान उर्जन संपर किया और अपने विचार खुलकर नेशन इंडिया न्यूस के स्मक्ष रखे आमादमी पार्टी से मुझे केंट विधान सभा से टिकट मिला है और हमारे जो राष्टी अध्यक्ष अर्विन के जीवाल जी उनका मैं पहे दिल से और काशी की जंता भी उनकी सुप्रिया करती हमारे पर उन लोगों ने विश्वास किया उसे हम लोग खरे उतरेंगे आज मौनी आमाश्या में हम लोग गहाटों की सफाई की विवस्था को देखने के लिए कि और करने के लिए और जो समाज में गंदगी फैली जाडु तो सफाई हर घर में करता है था यह समाज में जो गंदगी फैली उसका प्रतिकरविंद्ध केजरी वाली का चुनाओचीन जाडु सब करेगा जो of hall इतर्स और जो महांगाई का मुद्दा है, इस्कूल, बिजली, पानी, रोड, सारी बिवस्थाएं एकदम धत्ता बताते हुए, कि अल मंदीर मस्जीद, मंदीर मस्जीद ये क्या है, स्वास्त शरीर में ही स्वास्त मांसिक्ता का प्रश्च जब हम स्वास्त रहेंगे, स्वास्त बि बिवस्था सही रहेगा, सारी गरीबों का मदद किया जाए, मध्यमर्ग जो कमर तूड़ गया है, मध्यमर्ग का, जो लोग 25-30,000 महीना कमाते थे, आज उनको नोकरी से निकाल दिया गया, उनके बारे में सरकार नहीं सुनती है, किसी की बातों को न सुनकर के क्यों मंदीर जो हम फिट रहेंगे, तभी मंदीर मस्जीद में दर्सन करेंगे, और तभी मेरे अंदर भाव काहवत है कि भूखे पेट भजन नहोए, गोपाला, यह हमारी गजब की सरकार है, गजब की विवस्था है, इसी को दूर करने के लिए, अर्विंत केजरीवाल जी का यह जाड होती थी, कितनी नहीं है आती थी, लेकिन आज के समय में 22 घंटे आदमी को बिजली मिल रहा है, इस पर आपकर क्या तयना है? हम क्या करने हैं दिल्ली में 24 घंटा बिजली नहीं है क्या तीन सो यूनीट बिजली फ्री नहीं है क्या आज जो कमर तोड महंगाई है हमको सिलिंडर कप 400 रुपय का मिलेगा हमको जो 200 का तेल हो 100 रुपय में कम मिलेगा इसकी कोई बात नहीं करेगा सबजी शारा मंगा हर जगा टेक्स बच्चों का सिक्षा का वेवस्ता इतना धत्ता हो गया है कि उस पे कोई बात नहीं आप करोना काल में देखिए कि एक एक रात का डेड़ेट दो दो लाक रुपया लिया गया कि शीच का जब उसका कोई धवा इलाज नहीं निकला है सरकार उस पे कोई जाज बैठाई आप बताईए तो सारी सिष्ट में मिलके किवल जनता को लूट रही है इसी के लिए जो आप देखिए दिल्ली एक पूरे 20 समय एक विदेशों से लोग आकर के दिल्ली के सिक्षा माडल को देखने आ रहे हैं क्यों प्राइबेट स्कूल से बिजली सिक्षा स्वास्त नों ने दे दिया आज पूरे हिंदूस्तान में लोग बीमार होते तो दिल्ली क्यों जाते हैं हमारे यहां भी कासी की धरती पेंस है ट्रामा सेंटर है आप बताईए महां कितनी दलाली हो रही है कितने वंटीलेटर की बिवस्था है यही सरकार ह है केवल मंदिर मजीद और हिंदू हिंदू खत्रे में है मुष्टि अपर क्या सिस्टम चल रहा है हमारे समझ में नहीं आ रहा है हम कासी की जनता से कहेंगे कि इस बार यह ज़ाडू है ना सफाई का प्रतीक है तो जो मानसिक्ता गंदगी का यह समाज में फला हैं हम लोग गंगा जमनी तहजीब के रहने वाले लोग हैं कासी के धरती की लोग उनकी सड़ी मानसिक्ताओं को इस जाड़ू रूपी से लेकर उनके दिमाग में डश्टर से मिटाने का काम करेंगे हम लोग अगामी 2022 चुनाओ के लिए आप कासी की जनता को अ हम लोगों को मजबूत करेंगे तो वह दिल्ली का सिस्टम पूरे देश में आपको दिखाई देगा जैहिन जैभारत जैसा कि भी हमने 390 विधान सबाग कैन प्रत्यासी से बात सित किया राकेजी से और उनका भी यही चिसका ने कहीं ने कहीं सिस्टम इस समय यहां फैलेवर हो रहा है और दस मार्च को ही पता लगेगा कि किसकी कौन सी गौर्मेंट बंती है जो भी गौर्मेंट बंती है तो आगे चलके वो क्या जंता के लिए करती है कामेरा परसें रदीश पांडे के साथ इंडिया नेशनल नीव